दोस्तों, पशुओं में टिक एंड माइट infestation यानी कि चिचड़ और जूं की समस्या अक्सर रहती है और ज़्यादातर बीमारियां पशुओं में ticks के कारण फैलती हैं। जिस पशु के ऊपर चिचड़ होते हैं उसकी बॉडी को रफ होता है, जैसे कि ये गाय, और साथ में वो दूध भी कम देता है। एआई करवाने पर वो रिपीट कर जाता है, उसमें खून की कमी हो जाती है। आपने पशु को ये इंजेक्शन 6 से 7 एम एल सबकुटेनियस रूट से लगा देना है, यानी कि पशु की चमड़ी में। इसके अंदर लॉन्ग एक्टिंग ivermectin है, ज़्यादा देर तक असर करता है और साथ में ये एंडेक्टोसाइड है, यानी कि अंदर और बाहर के कीड़े सबका खात्मा करेगा। इसके अंदर ही सब कुछ होता है, तो ये सबसे बेहतरीन इलाज है चिचड़ को जड़ से ख़त्म करने का। आप इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। धन्यवाद।